नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल श्री कृष्णा क्लासेस में, a complete online education hub, जहां पे आज हम सीखने वाले हैं difference between since and for, जिसमें आपको काफी कंफ्यूजन रहता है। उस कंफ्यूजन को आज मैं दूर करने आपके सामने आया हूं इस टॉपिक को लेकर, जहां पे आज हम सीखेंगे इसके बारे में डिफरेंस सीखेंगे और मैं आपको बताऊंगा इसे याद रखने का कि कहां पे आप इस्तेमाल करें since का और कहां पे इस्तेमाल करें आप for का एक ट्रिक के साथ। तो इस वीडियो को अंत तक देखें, बिल्कुल भी आप छोड़ के इस वीडियो को ना जाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले for और since के बारे में डिफरेंस करते हैं स्टार्ट। हम since का इस्तेमाल कब करते हैं? जैसे हम बोलते हैं I have been calling you since twelve P M, मैं तुम्हें बारह बजे से कॉल कर रहा हूं। since दर्शाता है शुरुआती समय को, यानी कि आपने काम को कब से स्टार्ट किया, शुरू कब से किया, शुरुआत कब से की आपने काम की। किसी भी काम को जब आप कर रहे हो तो इसका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, तो ये बताता है since. और for क्या बताता है? For बताता है कि आप उस काम को कितने समय तक कर चुके हैं। जैसे कि एग्जाम्पल, जैसे कि आप बोल सकते हैं कि मैं तुमसे परसों से मिल रहा हूं। आप उससे कब से मिल रहे हैं? परसों से मिल रहे हैं। और परसों से जब स्टार्टिंग पॉइंट कब है? परसों है, तो यहां पर since का इस्तेमाल होगा। और अभी तक आप कितने दिन उससे मिल चुके हैं? एक दिन। तो ये क्या है? For है। काम कब से हुआ? since. काम कब तक हुआ, यानी कि ड्यूरेशन क्या है काम का, पीरियड क्या है टाइम का, वो है for. तो यहाँ पर हम ऐसे बोल सकते हैं I have been waiting for you two hours, मैं तुम्हारा इंतजार दो घंटे से कर रहा हूँ। I have been waiting for since twelve P M. मान लीजिए आप दो बजे तक उसका वेट कर रहे थे, बारह बजे से आपने स्टार्ट किया वेट करना, तो बारह बजे का जो टाइम है वो क्या है? since होगा। और for यानी कि दो घंटे, यानी कि उस वेटिंग का जो टाइम था वो क्या है? टू आवर्स था। या फिर आप वॉशरूम गए हैं और आपका कॉल आ गया, तो क्या होगा? आप वहां पे बोलेंगे I am calling you since ten minutes, मैं तुम्हें दस मिनट से क्या कर रहा हूं? कॉल कर रहा हूं। ऐसा तो आप नहीं बोलेंगे मैंने आप तुम्हें दस मिनट के लिए कॉल किया है, यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम आते हैं इसको कैसे याद रखा जाए कि कहाँ पे आप since का इस्तेमाल करें और कहाँ पे आप for का इस्तेमाल करें। तो बड़ा ही आसान सा ट्रिक है। since यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट, एस से since और एस से स्टार्ट, ये दर्शाता है, since क्या दर्शाता है कि काम कब से शुरू हुआ, मंडे से शुरू हुआ कि कोई टाइम से स्टार्ट हुआ, या फिर कोई दूसरे ईयर से स्टार्ट हुआ, ये सभी टाइम पीरियड को बताता है। वहीं for, for का इस्तेमाल आप कब करते हैं? आप देखते होंगे जब कोई घर किराए पे देना होता है तो वहां पर लिखा होता है फॉर रेंट, या फिर कोई मकान बेचने को होता है तो लिखा होता है फॉर सेल, या कोई बाइक बेचने की होती है तो वहां पर भी लिखा होता है फॉर सेल, या फिर आप कोई चीज़ किसी को देते हैं तो क्या बोलते हैं, for you. यानी कि इन सभी का मतलब क्या है, के लिए। फॉर का मतलब होता है के लिए। तो कोई चीज़ किस लिए, के लिए है, वहां पे हम इस्तेमाल करते हैं फॉर का। और ये दर्शाता है ड्यूरेशन को दिखाता है, समय को दर्शाता है। तो यहाँ पे आप याद रख सकते हैं इसको ट्रिक से कि जब बात होगी टाइम स्टार्टिंग पॉइंट से, यानी कि स्टार्ट से, तो एस से होता है स्टार्ट और एस से ही होता है since. For का इस्तेमाल हम करते हैं किसी चीज के लिए, तो वहां पर इस्तेमाल आप करेंगे। अब आपको अगर समझ में आया है तो मैं आपको अब कुछ काम दे रहा हूं, क्योंकि आप जब वीडियोस को देखते हैं तो उस पर अब अगर आप सीखते हैं तो मुझे पता चलना चाहिए कि आप मेरे इस वीडियो से कुछ सीख पाए हैं कि नहीं सीख पाए हैं। इसलिए इस वीडियो में मैं आपको अभी दे रहा हूं, आपके स्क्रीन पे जो अभी आ रहा है वो उसे आप पाउज कर लें और उस पाउज करके आप उसे सॉल्व करें। तो हम इन सभी का आंसर मुझे बताएं और इसका आंसर आपको इस वीडियो के लास्ट में मिलेगा, आप अपना आंसर भी मिला सकते हैं। लेकिन पहले आप इस वीडियो को पॉज कर लें और उसका सॉल्व करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि कितना आपका सही हुआ और आपने कितना इस वीडियो से मेरे सीखा है। मेरे वीडियोस को देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for your watching. Please like, share and subscribe our channel. धन्यवाद।